बालों की समस्याओं का ऑल इन वन सॉल्यूशन आज आपको मिलने वाला है। चाहे बाल आपके कितने भी ज़्यादा टूटते झड़ते हो, बाल बेजान हो चुके हो, बालों की ग्रोथ नहीं हो रही हो, तो आज की रेमेडी का इस्तेमाल आप ज़रूर करके देख लेना। हंड्रेड परसेंट ये आपके बालों में अपना इफ़ेक्ट छोड़ता है और बालों को हेल्दी और मज़बूत बनाता है। तो चलिए आइए हम देख लेते हैं कि इसको हमें कैसे बना के तैयार करना है। तो सबसे पहले जिस चीज़ की हमको ज़रूरत पड़ने वाली है वो है आंवला पाउडर, यानी कि गूसबेरी पाउडर। अगर आपके पास में आंवले का पाउडर नहीं है तो आप हरा आंवला इस्तेमाल कर सकते हैं। उसको छोटा-छोटा सा कट कर लीजिए और फिर उसको मिक्सर में अच्छे से चला लीजिए, उसका पेस्ट बना लीजिए, उसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। या फिर आप सूखा हुआ आंवला ले सकते हैं, उसको पानी में भिगो के रख दीजिए कुछ समय के लिए और जब वो सॉफ्ट हो जाए तो उसको पीस के उसका पेस्ट बना के उसका भी इस्तेमाल किया जा सकता है। मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया था आंवला पाउडर। इसके बाद में जो अगली चीज़ हम इसके अंदर ऐड करेंगे वो है शिकाकाई पाउडर। शिकाकाई पाउडर भी आपको ले लेना होगा एक चम्मच। अगर आपके पास में इस तरह का ड्राई शिकाकाई है तो आप इसको थोड़ी देर के लिए ब्लेंडर में डाल के अच्छे से चला लीजिए और इसका एकदम फाइन पाउडर बना लीजिए। तो इस तरह से आपका ये होममेड शिकाकाई पाउडर बनके तैयार हो जाएगा। इसको आपको ले लेना होगा एक चम्मच। आंवला पाउडर और शिकाकाई पाउडर हमने दोनों को एक एक चम्मच लिया है। इसके बाद में जो अगली चीज़ मैं इसके अंदर ऐड करने जा रही हूँ वो है मेहंदी। जी हाँ, हमको लेनी होगी यहाँ पे लगभग एक से डेढ़ चम्मच मेहंदी। मेहंदी हमारे बालों के लिए एक नेचुरल कंडीशनर का काम करती है, बालों को एक्स्ट्रा silky shiny बनाती है। इसलिए आप कोई भी पैक इस्तेमाल करें तो उसमें मेहंदी थोड़ी सी ज़रूर ऐड कर दिया करें। इसके बाद में मैंने यहाँ पे लिया है विटामिन ई का कैप्सूल। मैं यहाँ पे विटामिन ई का कैप्सूल इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास में विटामिन ई ऑयल है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास में इन दोनों में से कोई भी चीज़ नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अगली चीज़ जो मैं इसके अंदर ऐड करने जा रही हूँ वो है कोकोनट ऑयल। आप अपनी पसंद का कोई भी ऑयल इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। जो भी हेयर ऑयल आप अपने बालों में लगाना पसंद करते हो उसको दो से तीन चम्मच इसके अंदर ऐड कर दीजिए और फिर इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ऑयल हमारे बालों को सॉफ्टनेस देगा, मॉइस्चराइज करेगा, साथ ही साथ में बालों को silky बनाता है और हमारे हेयर ग्रोथ के लिए ऑयल तो काफ़ी ज़रूरी होता ही है। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच इसके अंदर कोकोनट ऑयल ऐड कर रही हूँ। अब जो नेक्स्ट हम इसके अंदर ऐड करने वाले हैं वो है दही, यानी कि कर्ड। अगर आपके पास में खट्टा दही हो तो और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर खट्टा नहीं है तो आप नॉर्मल फ्रेश दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दही हमारे बालों के लिए हर तरह से फ़ायदेमंद ही होता है। तो मैंने यहाँ पे लगभग एक छोटी कटोरी इसके अंदर दही ऐड कर दिया है और इसके बाद में हम इन सभी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
आप चाहें तो इसको ब्लेंडर में डाल के चला भी सकते हैं, जिससे कि इसके अंदर जो भी लम्स हैं वो पूरी तरह से रिमूव हो जाएं और ये एकदम से स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। दही का इस्तेमाल करने से एक तो हमारे बालों से डैंड्रफ दूर हो जाता है, स्कैल्प की बहुत सारी समस्याएं जो होती हैं, इन्फेक्शन होता है वो भी ख़त्म होता है। इसके अलावा बाल आपके नेचुरल तरीके से silky shiny बनते हैं। ये एक नेचुरल कंडीशनर का काम करता है। अगर आपको बहुत hair fall हो रहा है तो आप दही का इस्तेमाल ज़रूर करके देखें। ये आपके बालों को झड़ने और टूटने से रोकता है और बालों की ग्रोथ भी तेज कर देता है। इसलिए आप हफ्ते में अगर एक बार दही का इस्तेमाल अपने बालों में करते हैं तो आप यकीन मानिए आपको बहुत ही ज़्यादा चेंजेस अपने बालों में देखने को मिल जाएंगे। इस हेयर पैक को आपको अपने बालों में एक से डेढ़ घंटे के लिए लगा के छोड़ देना होगा। एक से डेढ़ घंटे के बाद में अपने बालों को एक माइल्ड शैम्पू से धो लीजिए। इस पैक को आप हफ्ते में एक से दो बार आराम से लगा सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज का video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना और pink she channel को सब्सक्राइब ज़रूर करना।